हे गाइस, स्वागत है आपका Tech Racer में। और आज हम इस वीडियो में देखने वाले कि कैसे आप अपने Amazfit GTR 2e को एलेक्सा के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। नाउ इस इंटीग्रेशन में बहुत से लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही थी, मेरे पास बहुत से कमेंट्स थे, so like I thought like let's make a video to demonstrate how you can configure your Amazon account to enable Alexa on your Amazfit GTR 2e। Now ये सिर्फ इसी वॉच के लिए लिमिटेड नहीं है, आपके पास जो भी कोई अलग वॉच होगी जिसमें एलेक्सा इंटीग्रेशन सपोर्टेड है तो आप डेफिनेटली ये मेथड ट्राई कर सकते हैं, इसमें आपका लाइक काम कर देगा। Amazfit की तो सारी वॉच उसमें काम करेगा, so no issues over there. So without any further delay let's get started. So first of all सबसे पहले देख लेते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी वॉच है। मैं यहाँ पे एलेक्सा अगर लाइक ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं प्लीज़ अपडेट द ऐप। अगर आपका अकाउंट लिंक नहीं है तो आपको ये ऐसा एरर मैसेज आपको यहाँ पे दिखेगा कि please update the app and link the account, तो आपको ये ऐसा एरर शो होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या चेक करना है, आ, सबसे पहले आपको जो ज़ेप ऐप है आपका सबसे पहले अपडेटेड होना चाहिए। तो आपको प्ले स्टोर या फिर आपके एप्पल स्टोर में जाके आपको इस ऐप को कम्प्लीटली अपडेट करना है। उसके बाद आपको इसको वॉच के साथ पेयर करना है। तो आप देख सकते हैं मेरी वॉच यहाँ पे पेयर है and I will simply go to profile, my devices में आपकी वॉच यहाँ पे लिस्टेड होगी। तो जैसे आप ओपन करोगे आपके वॉच का पूरे आपका डेटा यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐप सेटिंग्स में आपको Amazon Alexa दिखेगा। तो यहाँ पे हमें सिंपली टैप करना है, ये बोलेगा कि like we have to agree location services जो भी है, तो आपको सिंपली अग्री करना है। ये पेज में आपको आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे log in to Amazon Amazon Alexa authorization, ये पेज पे आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने ऑलरेडी जब मेरी G T S two mini थी तो मैंने ऑलरेडी मेरा अकाउंट से साइन इन किया था, तो मेरा अमेजॉन अकाउंट ऑलरेडी लिंक्ड है, बट स्टिल मैंने यहाँ से अनलिंक करके रखा है तो टू ओनली डेमोन्स्ट्रेट। तो आप जैसे यहाँ पे लॉग इन टू अमेजॉन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस और पासवर्ड की लाइक आपको पेज आ जाएगा। वहाँ पे आपको सिंपली आपका अमेजॉन का लॉगिन आईडी और पासवर्ड देना है। You to simply log in and allow one authorization permission, और आपका अकाउंट जो है वो लिंक हो जाएगा ज़ेप ऐप के साथ। उसके बाद ये अपने आप काम करना शुरू कर देगा। तो आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक ऑथराइजिंग में गया क्योंकि मेरा already account like email ID और पासवर्ड इसमें ऑलरेडी एंटर्ड है। सो ये थोड़ा सा वेट कीजिए लाइक ऑथराइजेशन कंप्लीट होने के लिए। सो एक बार ऑथराइज हो जाएगा फिर आपको uh, कुछ आप देख सकते हैं ये स्क्रीन पे हम आ गए एलेक्सा, वेलकम टू एलेक्सा। तो आप सिंपली आपको टैप करना है गेट स्टार्टेड पे। तो गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आप सकते, देख सकते हैं यहाँ पे ये जो स्क्रीन है वो रिफ्रेश होके आ गया और यहाँ पे अभी एग्जिट दिखा रहा है। इसका मतलब आपका अकाउंट सेटअप हो चुका है, लिंक हो चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें कुछ लाइक डेमो आपकी कुछ कमांड्स दिए। तो जैसे आप यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जिट लिख के इसका मतलब लॉग इन कंप्लीट हो चुका है। अगर आपके पास वापस लॉग इन टू अमेजोन लिखा रहता तो इस केस में आपको एक प्रोसेस जो है वापस से रिपीट करना पड़ता। तो आपका इंटीग्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आप इससे ना यूज़ कर सकते हो। तो हम मैं फ़ोन को भी साइड में रखता हूँ। यहाँ पे फ़ोन में हम कुछ भी नहीं करेंगे तो मैं सिंपली यहाँ से बैक चला जाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम फ़ोन पे ना आप देख सकते हैं हम हमारी वॉच पे वापस आ जाते हैं। तो वॉच पे हम क्विकली देख लेते हैं कि कैसे काम करेगा। सो आप देख सकते हैं वॉच पे हम आ गए। यहाँ पे हम सिंपली स्वाइप स्वाइप लेफ्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं Amazon Alexa, और ये वॉच पेयर्ड है अभी आपके साथ, तो इसलिए आप देख सकते हैं एलेक्सा कनेक्टिंग लिसनिंग। आप देख सकते हैं इसका मतलब कनेक्ट हो चुकी है आपके फ़ोन के साथ और आप कोई भी इसको कमांड दे सकते हैं। ओके, सो एक बार ट्राई करके देखते हैं।
What's the weather like? आप देख सकते हैं इसने रिजल्ट यहाँ पे शो कर दिया है। तो ये बेसिकली रिजल्ट आपके फ़ोन से फेच होके यहाँ पे दिख रहा है, but G T S 2 mini में सिर्फ आपको टेक्स्ट में दिखता था, यहाँ पे आपको लाइक पूरा एंटायर डेटा दिख रहा है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। और एक कमांड ट्राई करके देखते हैं, What is the height of Mount Everest? आप देख सकते हैं काम कर रहा है। सो गाइस आप देख सकते हैं ऐसे कुछ एक काम करता है। तो आई थिंक गाइज इतना ही था इस वीडियो के लिए। अगर आपको इसमें और भी कुछ डाउट्स और क्वेरीज होंगे तो do let me know in the comment section below. I will happy to answer you all. So guys this is pretty much it for this video guys. I will catch you guys in the next one.